आज 16 august 2022 abhishesk shivmahapuran katha जो beed maharashtra में guruji pandit pradeep mishra ji द्वारा वाची जा रही है, उसके दूसरे दिन की कथा पूर्ण हो चुकी है। और आज की कथा में guruji ने बहुत सी उपयोगी जानकारी और उपाय बताए हैं। वे सभी उपाय इस छोटे से वीडियो में आपको समझाने की कोशिश करेंगे। आप सभी के लिए एक खुशखबरी है, guruji ने आज की कथा में बताया है कि अगली कथा 23 august 2022 से 29 august तक चलेगी और यह कथा beed maharashtra, जहां अभी वर्तमान में कथा चल रही है, उसी से 130 km दूर hingoli में होने वाली है। और इस कथा का नाम रहेगा hartalika teej shivmahapuran katha. आज की कथा में guruji pandit pradeep mishra ji ने 5 विशेष उपाय बताए हैं। सभी उपाय नए और उपयोगी हैं। सभी उपायों को आप ध्यान से सुनें और उपाय किस प्रकार से करना है ताकि आपको संपूर्ण फल प्राप्त हो सके। पहला उपाय शिव परिवार के प्रतिबिंब वाला karya siddhi upay. दूसरा उपाय परिवार में सामंजस्य बनाने वाला उपाय। तीसरा उपाय karya siddhi upay. चौथा उपाय अरहर की दाल का नया rog mukti upay. पांचवा उपाय शीघ्र विवाह के लिए नया उपाय। चलिए अब सभी उपायों को अच्छे से समझ लेते हैं। पहला उपाय, अब आज guruji ने एक विशेष उपाय बताया है जो अगर आप किसी भी विशेष कार्य के लिए निकल रहे हैं और आप उसमें सफलता प्राप्त करना चाहते हैं तो इस उपाय को जरूर करें। आपको शिव मंदिर में जाना है और शिवलिंग पर चढ़ी बेलपत्र को प्राप्त करके धोकर उसको वापस शिवलिंग पर अर्पित कर देना है। और इसके बाद उसी बेलपत्र को आपको बाबा से विनती करते हुए प्राप्त कर लेना है कि हे भोलेनाथ, ये बेलपत्र मैं माता पार्वती, गणेश, कार्तिकेय, माता अशोक सुंदरी और आपके प्रतिबिंब के रूप में प्राप्त करके ले जा रहा हूँ या ले जा रही हूँ। अब मेरा शंकर मेरे साथ चल रहा है तो मेरा कार्य जरूर पूर्ण होगा, यह निश्चित है। इसके बाद उस बेलपत्र को लेकर आपको अपने कार्य के लिए निकल जाना है। आपको आपके कार्य में निश्चित सफलता मिलेगी। इसके बाद वह बेलपत्र वापस शिव मंदिर में लाकर शिवलिंग पर अर्पित कर देना है। यह उपाय आप कभी भी कर सकते हैं जब भी आप कार्य के लिए घर से निकल रहे हों। बढ़ते हैं दूसरे उपाय की ओर। guruji ने बताया है कई बार ऐसा होता है कि नई नई शादी होती है और नए परिवार में सेटल होना मुश्किल होता है, तो बस आपको एक काम करना है, शिवलिंग पर एक बेलपत्र अर्पित करना है। बेलपत्र अर्पित करना शुरू कीजिए। बस बेलपत्र को अर्पित करते समय इस बात का ध्यान रखें, बेलपत्र की जो डंडी होती है वह माता अशोक सुंदरी की ओर हो। इसके बाद आपको उस बेलपत्र के ऊपर एक कलश साफ जल अर्पित कर देना है। जल अर्पित करते समय आप ऐसे बैठें कि आपका मुख उत्तर दिशा की ओर हो। परिवार में सामंजस्य बनने लगेगा, परिवार में भी सुख शांति आना निश्चित है। इस प्रकार से जल अर्पित करने वाले के घर में कितना भी कलेश हो वह आधे घंटे में समाप्त होना शुरू हो जाता है। बढ़ते हैं तीसरे उपाय की ओर। आज की abhishesk shivmahapuran katha में guruji ने तीर्थ का जल का महत्व बताते हुए एक उपाय बताया है कि अगर आपके पास कोई भी तीर्थ का जल हो तो उसे आप शिव मंदिर में जाकर शिवलिंग पर अर्पित कर दें। जल अर्पित करते समय आप ऐसे बैठें कि आपका मुख उत्तर दिशा की ओर हो। इस प्रकार से तीर्थ का जल शिवलिंग में अर्पित करने से क्या होगा, अगर आप किसी भी विशेष कार्य के लिए निकल रहे हैं तो आपको उसमें सफलता मिलना निश्चित है। बस कार्य में निकलने से पहले तीर्थ के जल को शिवलिंग पर इस प्रकार से जरूर अर्पित करें। तीर्थ का जल में बहुत बल होता है। बढ़ते हैं चौथे उपाय की ओर। यह उपाय बहुत ही विशेष है क्योंकि guruji pandit pradeep mishra ji ने कैंसर जैसी बीमारी होने पर, लीवर खराब होने पर, किडनी का डायलिसिस शुरू होने पर करने के लिए एक नया उपाय बताया है। guruji ने बताया है अरहर की जो पत्तियां होती है, अर्थात अरहर की दाल के पौधे की जो पत्तियां होती है, उसको जल में डुबाकर वह जल शिवलिंग पर अर्पित करना शुरू कर दें। भोलेनाथ चाहेंगे तो जरूर बचा लेंगे, डायलिसिस नहीं होगा और बड़ी से बड़ी बीमारियों में आराम जरूर देखने को मिलेगा। इस उपाय में guruji ने सिर्फ जल शिवलिंग पर अर्पित करने को कहा है, उसका आचमन करने को नहीं कहा है। तो आप इस उपाय में जल का आचमन ना करें, सिर्फ जल को शिवलिंग पर अर्पित करें। बढ़ते हैं पांचवें और आखिरी उपाय की ओर। आप कोई भी तीर्थ में गए हों, महाकाल गए हों या फिर कोई भी बड़े मंदिर गए हों, तो उस शिवालय के पास में कोई भी बावड़ी हो, हैंडपंप हो, तो उससे जल प्राप्त करके भगवान शंकर को जल समर्पित कर दें। इससे विद्वत्ता प्रबल होती है। अगर आपका संबंध नहीं हो रहा है, रिश्ता नहीं बन रहा है और आप चाह रहे हैं कि हमारा रिश्ता यहाँ हो, तो आप बावड़ी का जल या हैंडपंप का जल प्राप्त करके आधा जल शिवलिंग पर अर्पित करें और आधा जल बेलपत्र के वृक्ष के नीचे अर्पित कर दें। इसके बाद आपका संबंध होना निश्चित है, रिश्ता होना पक्का है। आशा करता हूँ आज की कथा आपको पसंद आई होगी और वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव टाइप करना ना भूलें।